हेलो फ्रेंड्स अगर आप भी बैसेप का बीच वाला मसल तयार करना चाहते हैं बीच वाला डोला बढ़ाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो में आज इस वीडियो में हम बताने वाले ऐसी एकसरसाइज जिसे आपका बीच वाला डोला बढ़ेगा और इसके लावाद दूसरा नंबर के exercise करेंगे हम वो है पीचर कल इसके चार सेट मिनिमम दस रैपेटिशन करेंगे दोस्तों इस exercise को हम रोड की साहता से करेंगे इस exercise से बीच वाला मसल जल्दी से तयार होता एक अच्छा लुक मिलता एक अच्छा सेट मिलता दोस्तों अगर आप बिगनर है तो इस exercise को आप मसीन की साहता से कर सकते हैं ताकि अच्छा फॉर्म बिले और आपको इंजरी होने का चांसिस ना हो और तीसरी नंबर के exercise यह standing bicep कल इसको हम single bicep से करेंगे और minimum 3 set करेंगे 10 repetition मारेंगे दोस्तों अगर आप सच में bicep बढाना चाते हैं एक अच्छा लुक देना चाते हैं तो concentration कल को कभी आवोड ना करेंगे इसके 3 set minimum 10 repetition मारेंगे American Research Association में कहा गया है यह exercise करने से आपका bicep का लुक बहुत ही बढ़िया बनता है दोस्तों इसके लावा हम करेंगे पांचवा नमबर के exercise यह standing cable rope कल इसके 4 set minimum 10 repetition मारना है दोस्तों इस exercise में हम हर एक set में weight बढाएंगे पहला 10 repetition मारेंगे दूसरा 12 का मारेंगे तीसरा 15 का मारेंगे और 14 20 का मारेंगे इससे हमारा short head और long head दोनों bicep train होता दोस्तों इसके लावा हम करेंगे छटी नमबर के exercise है दोस्तों standing cable curl इसको 2 set करेंगे minimum 15 repetition करेंगे इसमें अच्छे से grip से पकड़ेंगे दोस्तों ताकि हमारे बीचवाला muscles पे effect पड़े और अच्छा shape मिले दोस्तों अगर आप bicep का बीचवाला डोल अब बढ़ाना चाते है तो इस exercise को अवर्डना करेंगे hammer curl इसके 4 set मानने है minimum 10 repetition करेंगे दोस्तों हलके form में उपर लेके जाएंगे और नीचे लेके आएंगे दोस्तों और उपर जाते हैंगे और नीचे जाते हैंगे सांस होड़ेंगे दोस्तों इस exercise हमारा bicep वाला muscle अच्छे से train होता है अगर अच्छे से करेंगे तो अच्छा सा effect आगा दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो के नॉटिफिकेशन आप तक पहुंसेगे जय हिंद वंदेमा